आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर Aligarh Muslim university में एमए पॉलिटिकल साइंस का एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं, इस वीडियो में पॉलिटिकल साइंस के प्रिपरेशन कैसे करना है, एग्जाम पैटर्न, सिलेबस और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, साथ ही एज लिमिट कंप्लीट डिटेल के साथ बताया जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, एमए पॉलिटिकल साइंस में जो वहाँ पे सीट्स है एएमयू में वो 40 सीट्स है। और इसके साथ ही ये भी रिमाइंड करते हैं कि अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की इसमें बात कर लें, क्योंकि मास्टर के कोर्सेज 2 ईयर्स का होता है, that's why यहाँ 4 सेमेस्टर लिखा हुआ है। लेकिन अगर हम एलिजिबिलिटी या क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो आपने जहाँ कहीं से भी BA, BSc, BCom या BA LLB किया है तो एटलीस्ट आपका 50% मार्क्स होना चाहिए आपके ग्रेजुएशन के मार्कशीट पे। Then आप इसमें एडमिशन के लिए एलिजिबल है, अप्लाई हो सकता है कर दे, लेकिन एडमिशन के लिए आपको एटलीस्ट इतना रहना चाहिए। एंड इसमें अगर एज लिमिट को लेकर बात कर लें तो 27 ईयर्स से आपका एज ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे तो सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो एंट्रेंस टेस्ट बेस्ड है, एंट्रेंस दीजिए। एग्जाम पैटर्न को लेकर बात कर लें यहाँ पे तो आपके जो 70 जो होंगे यानी 70 क्वेश्चन जो होंगे वो MCQ होंगे और 10 जो होंगे वो शॉर्ट टाइप होंगे। मतलब ये कि MCQ के साथ साथ आपको थ्योरी पेपर भी लिखने होंगे। अब जैसे यहाँ पे जो 30 मार्क्स के हैं वो आपके थ्योरी पेपर ही हैं इसमें। इसके बाद बात करें तो यहाँ पे इनका जो एंट्रेंस जो होगा वो मोस्ट प्रोबेबली आपके यूपी में ही होगा। और इसके बाद अगर हम बात कर लें यहाँ पे तो कुछ एडिशनल जो एमए का जो एंट्रेंस टेस्ट होता है खासकर आपका पॉलिटिकल साइंस का, तो MA political science, MA public administration, MA human rights, MA international politics का एक ही एग्जाम होता है। तो आप यूँ समझिए कि मैं सारे का इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दे रहा हूँ। इसके बाद एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर ले तो इसमें भी 20 सीट्स है, एज लिमिट वही है और एलिजिबिलिटी सेम है, क्वेश्चन का पैटर्न तो वही मैंने आपको पहले ही बता दिया। एंड उसके बाद बात करें तो इनके जो टेस्ट सेंटर होंगे वही आपके AMU campus में ही होंगे। इसके बाद अगर हम बात करें एमए ह्यूमन राइट्स, यहाँ पे 15 सीट्स है और एलिजिबिलिटी वही है, एज लिमिट का भी क्राइटेरिया है, क्वेश्चन पेपर का वही है। आपको सिलेबस दिखाया जाएगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिए जब हम इसको बता देंगे तो। मैंने आपको तीनों का डिटेल यानी कि MA political science, MA public administration, human rights और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के बारे में मैंने आपको बता दिया। बस वही देखिए, इन सब में यानी चारों कोर्स में एलिजिबिलिटी वही है, उसके साथ ही आपका जो एज लिमिट का है वही है और क्वेश्चन पेपर का सेम ही है। तो अब मैं आपको एग्जाम पैटर्न भी बता दिया, मैं आपको सिलेबस बताने जा रहा हूँ। ये रहा आपका सिलेबस। अगर आप देखेंगे तो साफ लिखा हो MA political science, public administration, human rights, international politics, strategic security and peace studies का भी सिलेबस यही है। अब आपको जैसे सिलेबस इसमें बताया कि इस हिसाब से एटलीस्ट आपको करना पड़ेगा। दूसरा है कि अगर आपने बैचलर जहाँ से भी करा है तो बैचलर का तो नॉलेज होना ही चाहिए कि उससे आपको यहाँ बेनिफिट मिलने वाला होगा। इसमें सब सिलेबस की बात करें तो political theory, basic concept in political science आपसे पूछा जा रहा है। एंड इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे पॉलिटिकल thought and thinker के बारे में भी आपसे पूछा जा रहा है। और इसके बाद constitution development and Indian government and politics भी पूछा जा रहा है, प्रियम्बल वगैरह, एंड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। And again international relation and strategic studies से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके साथ ही ये जो टॉपिक है वो उन्होंने बता दिया पूरा। अब आपको question paper एसेस करने की कोशिश करना है। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम का लिंक है, मुझे मैसेज कर दीजिएगा। इनकेस हमारे पास अगर होगा तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगा आपको प्रोवाइड कराने के लिए। लेकिन यहाँ पे ऐड कर दें कि दो तीन चीज़ें, सिलेबस आपको मिल गया, question paper एसेस करने की कोशिश करिए, और जो आपने जहाँ से भी बैचलर करा है उसके हिसाब से तो आपको नॉलेज हो गई। आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, रिवीजन करना है, क्वेश्चन के पेपर के लेवल को समझना है, और अगर आने वाले अपडेट जो भी आते हैं उसको लेकर अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.